दोस्तों, विपक्ष ये समझा रहा था कि BJP में अंदरूनी कलह मची हुई है। विपक्ष लगातार ये भ्रम फैला रहा था कि PM Modi और CM Yogi में लगातार भिड़ंत है। Keshav Prasad Maurya को लेकर विपक्ष कह रहा था कि वो मोहरा हैं। Keshav Prasad Maurya को लेकर विपक्ष ये कह रहा था कि वो केंद्र के मोहरे हैं। Akhilesh Yadav Keshav Prasad Maurya को मानसून ऑफर दे रहे थे। हालांकि मौर्य ने खुद ही Akhilesh Yadav को जवाब दे दिया था, जिसके बाद Akhilesh Yadav कुछ बोलने के लायक नहीं रह गए। वहीं अब जो लोग ये सोच रहे थे कि योगी को सीएम पद से हटाया जा सकता है, उनको बड़ा झटका लगा है। आम आदमी पार्टी के नेता भी दावा कर रहे थे कि योगी को सीएम पद से हटा दिया जाएगा, लेकिन CM Yogi ने जो काम किया है उससे PM Modi भी गदगद हैं। और अब PM Modi ने अपनी एक बात से विपक्ष के सारे मंसूबों पर पानी फेर दिया है। PM Modi ने साफ कर दिया है कि भाई अब 2027 का चुनाव CM Yogi के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। आखिर कैसे, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव में अपेक्षित रिजल्ट नहीं आने के कारण प्रदेश BJP नेताओं के भीतर जारी टकराव के बीच प्रधानमंत्री Narendra Modi ने यूपी के CM Yogi Adityanath की तारीफ की है। PM Modi ने BJP शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों और उप मुख्यमंत्रियों की बैठक में योगी की तारीफ की। उन्होंने कहा कि Yogi Sarkar राज्य में एक ऐसी योजना चला रही है जिसको देश के अन्य राज्यों को भी अपने यहाँ लागू करना चाहिए। इस बैठक में राम मंदिर और काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तरह प्रत्येक राज्य के प्रमुख मंदिरों के विकास की योजना बनाने की बात कही गई। इसके अलावा प्रधानमंत्री Narendra Modi ने निर्देश दिया कि सभी राज्यों को जल जीवन मिशन के तहत हर घर नल से जल योजना पर जोर देना चाहिए। इसके साथ ही स्वच्छ गंगा मिशन, स्वच्छ भारत अभियान पर भी जोर देने की जरूरत है। सूत्रों ने बताया कि मुख्यमंत्री परिषद की इस बैठक में राज्यों की कुछ योजनाओं की तारीफ हुई। PM Modi ने कहा कि अलग राज्यों की सफल और विशेष योजनाओं को प्रत्येक राज्य को अपनाना चाहिए। इस क्रम में उन्होंने असम सरकार की पारदर्शी रोजगार योजना की तारीफ की। फिर यूपी की ग्राम सचिवालय व्यवस्था की तारीफ हुई। त्रिपुरा की हमार सरकार योजना, गुजरात की दिन में बिजली किसान सूर्योदय योजना और बिहार सरकार की अवैध खनन की रोकथाम को लेकर उठाए गए कदम की PM Modi ने तारीफ की। सूत्रों ने बताया कि PM Modi ने मुख्यमंत्रियों से इन कार्यक्रमों को गंभीरता से लेने के निर्देश दिए, लेकिन PM Modi ने CM Yogi की तारीफ कर ये संदेश दे दिया है कि CM Yogi Adityanath ही रहेंगे। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बैठक खत्म होने के बाद पार्टी के वरिष्ठ नेता ने यूपी के दोनों डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya और ब्रजेश पाठक के साथ बात की और प्रदेश में आने वाले विधानसभा उपचुनाव को लेकर जोरदार तरीके से ताकत जुटाने को कहा है। ऐसे में PM Modi ने एक झटके में विपक्ष के मंसूबों पर पानी फेर दिया है और जो लोग ये सपने देख रहे थे कि योगी सीएम नहीं रहेंगे, उनकी नींद गायब हो गई है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।